आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अगर हमने एचएसएन की डिटेल नहीं डाली तो आपके ऊपर कितनी PENALTY लगेगी, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सर एचएसएन कहाँ डालना है? भैया एचएसएन डालना है दो जगह पर, एक तो इनवॉइस के ऊपर और दूसरा G S T R one पर। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन ये है कि अगर हम अपनी G S T R one भरते हैं और वहाँ पर एचएसएन समरी नहीं देते तो क्या हमें PENALTY लगेगी, और ये कहाँ लिखा है कि वो भरना मैंडेटरी है। तो जब भी हम G S T R one भरते हैं तो हमें कैसे भरनी है उसके लिए ना एक इंस्ट्रक्शन फॉर्म होता है। ये हमने इंस्ट्रक्शन फॉर्म डाउनलोड कर लिया। अभी जो इंस्ट्रक्शन फॉर्म है इसका जो पॉइंट नंबर अठारह है, ये कहाँ से डाउनलोड करोगे आप? सी बी आई सी की साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। अब इसका जो पॉइंट नंबर अठारह है इसे ध्यान से समझिएगा। ये पॉइंट नंबर अठारह जो है दस नवंबर दो हज़ार बीस में डाला गया था। ये पॉइंट नंबर अठारह क्या कहता है? It will be mandatory, इसे ध्यान से पढ़िएगा, it will be mandatory to specify the number of digit of H S N code. कि यहाँ पर इन्होंने बोल दिया कि यहाँ पर एचएसएन डालना मैंडेटरी है, टर्नओवर की बात नहीं करी, यहाँ पर बोल दिया कि आपको HSN CODE डालना मैंडेटरी है for goods and service that class of registered person. किस क्लास ऑफ रजिस्टर्ड पर्सन के लिए? Shall be required to mention as may be specified. इन्होंने क्या करा, G S T R one का जो लिंक है वो कर दिया रूल छियालीस से। क्या बोल दिया कि जिन लोगों पर रूल छियालीस अप्लाई हो रहा है, जिन लोगों पर रूल छियालीस का फर्स्ट प्रोविजो अप्लाई हो रहा है, उन लोगों के लिए यहां पर HSN CODE डालना मैंडेटरी है। लेकिन यहां पर एक बात समझने वाली है, जैसे इन्होंने पॉइंट नंबर अठारह डाला, क्या ये पॉइंट नंबर सोलह और सत्रह बेकार हो गया? और अगर ये बेकार हो गया तो इसे डिलीट क्यों नहीं किया गया? क्योंकि यहाँ पर पॉइंट नंबर सोलह और सत्रह ये कहते थे कि भाई अगर आपकी टर्नओवर अप टू डेढ़ करोड़ है, अगर आपकी टर्नओवर अप टू डेढ़ करोड़ है तो आपको यहाँ पर कोई भी एचएसएन नहीं डालना, सिर्फ डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स डाल देना है। तो अब यहाँ पर जब हम एचएसएन डालते हैं तभी डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स आता है। यहाँ पर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि भाई हम एचएसएन ऑफ गुड्स ना डालें और डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स डाल दें। तो अगर ये पॉइंट नंबर सोलह बेकार हो गया तो भाई इसे डिलीट करना था ना आपको। अब यहाँ पर तो कंफ्यूजन क्रिएट कर दी कि डेढ़ करोड़ से अगर कम आपकी टर्नओवर है तो आप क्या डालें। तो यहाँ पर सोलह नंबर और सत्रह नंबर पॉइंट की कोई वैल्यू नहीं रह गई, अब पॉइंट नंबर अठारह की वैल्यू रह गई जिसे लिंक कर दिया गया रूल छियालीस से। चलिए एक बार रूल छियालीस भी देख लेते हैं। जब हम रूल छियालीस को देखते हैं तो रूल छियालीस ये कहता है कि भाई जैसे जैसे हम आपको बताएंगे, जैसे जैसे नोटिफिकेशन निकालेंगे उस हिसाब से हम बताएंगे कि भाई आपको कहाँ कहाँ पर एचएसएन डालना है और किस किस व्यक्तियों को डालना है। जब हमने नोटिफिकेशन चेक करी तो नोटिफिकेशन में हमें पता लगा कि भैया जिस व्यक्ति की टर्नओवर जिस व्यक्ति की turnover up to five crore rupees है तो उस व्यक्तियों को एचएसएन समरी मैंडेटरी है, चाहे उसकी टर्नओवर दो लाख है चाहे चार लाख है। कौन से वाली? बी टू बी वाली। बी टू सी के लिए छूट दे दी गई, किसके लिए? अप टू फाइव करोड़। ये हमने अपनी मैगजीन में भी डाला। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि भाई up to five crore B to C हमें नहीं डालना, तो क्या इस वाले केस में क्या इस वाले केस में जब हम अपनी G S T R one भरेंगे तो डिफरेंस नहीं आएगा, क्योंकि सेल तो हमारी ज़्यादा जाएगी, क्योंकि बी टू बी और बी टू सी दोनों सेल्स जाएगी, और यहाँ पर एच एस एन में बी टू सी की डिटेल नहीं जाएगी, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं, पॉइंट नंबर अठारह की। तो यहाँ पर आपको ये बात समझनी है कि भैया पॉइंट नंबर अठारह के हिसाब से, रूल छियालीस के प्रोविजो के हिसाब से अगर आपकी turnover up to rupees five crore है तो आपको बी टू बी की H S N wise summary देनी है, बी टू सी की नहीं देनी। और अगर आपकी टर्नओवर पाँच करोड़ से ऊपर है तब आपको बी टू बी के साथ बी टू सी भी देनी है। ये वाली बात कहता कौन है? अब आपको क्लियर हो गया होगा कि सर ये वाली बात जो हमारा इंस्ट्रक्शन फॉर्म है उसका पॉइंट नंबर अठारह कहता है। हालांकि डिपार्टमेंट को, गवर्नमेंट को पॉइंट नंबर सोलह और सत्रह को अब डिलीट कर देना चाहिए, जिससे कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि ऐसा करना चाहिए या नहीं। चलिए अब तो ये बात हो गई कि हाँ सर यहाँ पे लिखा हुआ है। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर मेरी टर्नओवर है दस हज़ार, मेरी टर्नओवर है बीस हज़ार और मेरे पे H S N wise detail नहीं है, तो मैं इस कॉलम को फाइल नहीं करता, इस वाले कॉलम को भरता ही नहीं हूँ, तो क्या मेरी रिटर्न सबमिट हो जाएगी? हाँ भैया बिल्कुल आपकी रिटर्न सबमिट हो जाएगी। जैसे आप डॉक्यूमेंट इशूड वाली डिटेल नहीं भरते हो कई बार, तब भी आपकी G S T R one submit हो जाती है, तो बिना H S N wise summary डाले भी आपकी रिटर्न सबमिट हो जाएगी। तो सर नुकसान क्या होगा? तो भैया नुकसान के लिए ना दो सेक्शन है, नुकसान के लिए दो सेक्शन है। कौन से दो सेक्शन है? एक तो है सेक्शन एक सौ चौंसठ। सेक्शन एक सौ चौंसठ क्या कहता है कि भाई अगर आपने हमारा कोई भी रूल नहीं माना तो रूल्स के अंदर ये प्रोविजन है, वो लिखकर PENALTY लगा दें, कितने रुपए की, दस हजार सी जी एस टी और दस हजार S G S T maximum. तो आपको ये वाली PENALTY लग सकती है। लेकिन कुछ लोगों का कहना ये है कि सर यहाँ पर जो सेक्शन एक सौ चौंसठ है वो ये कहता है कि अगर कोई रूल वायलेशन हुआ तो उस रूल में लिखा जा सकता है कितनी PENALTY लगे। तो यहाँ पर तो ना तो रूल छियालीस में लिखा हुआ कितनी PENALTY लगे, ना यहाँ पर G S T R one के रूल में लिखा हुआ। तो इस वाले केस में सेक्शन एक सौ चौंसठ नहीं लगेगा, इस वाले केस में सेक्शन एक सौ पच्चीस लगेगा। और सेक्शन एक सौ पच्चीस में PENALTY कितनी है, पच्चीस हजार सी जी एस टी और पच्चीस हजार एस जी एस टी। तो इसका मतलब ये PENALTY पचास हजार तक जा सकती है। तो यहाँ पर देखने वाला बात यह है कि भाई गवर्नमेंट ने कोई क्लैरिफिकेशन नहीं करा, डॉक्यूमेंट इशूड पर अभी तक कोई PENALTY लगती हुई आई नहीं है, आपने बहुत सारी डिफेक्टिव रिटर्न फाइल करी है, लेकिन क्या डिपार्टमेंट लगा सकता है? हाँ जी बिल्कुल लगा सकता है, क्योंकि यहाँ पर H S N wise summary को लेकर डिपार्टमेंट पूरा सीरियस है।
क्योंकि आप लोग खरीदते किसी परसेंटेज पे हो, बेचते किसी परसेंटेज पे हो। तो अब आप ये भी नहीं कह सकते रूल में कहाँ लिखा है। तो रूल मैंने आपको दिखाई दिया, रूल छियालीस में लिखा हुआ है फर्स्ट प्रोविजो में, मैंने आपको फॉर्म में दिखा दिया। तो भैया आपको अपने जीएसटी इनवॉइस पर, G S T R one पर, ठीक है ना, उसी हिसाब से H S N wise summary डालनी है। मतलब कि अगर अप टू पाँच करोड़ है तो आपको बी टू बी डालनी है, और पाँच करोड़ से ऊपर है तो बी टू बी और बी टू सी। अगर आप ऐसा नहीं करते हो, या तो सेक्शन एक सौ चौंसठ की PENALTY या आपको सेक्शन एक सौ पच्चीस की PENALTY लग जाएगी, जो कि बहुत भारी होगी। तो इसलिए आप अपनी समझदारी से एच एस एन डालें, ठीक है, जिससे आपको कोई गलती ना हो। G S T R one की अपनी फीस बढ़ा दे कि भैया अब H S N wise summary भी जाएगी। क्लियर हुई मेरी बात? अगर आपको मेरी बात क्लियर हुई, मेरा व्यू समझ आया है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। अगर आप सारे सेक्शन सीखना चाहते हैं तो हमने डेढ़ सौ घंटे का कोर्स बनाया है, जिसमें जो हमारे वेबिनार भी होते हैं जीएसटी से रिलेटेड, वो भी हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर करते हैं। अगले छः महीने तक, अगले बारह महीने तक आपको सारे अपडेट्स भी प्रोवाइड करते हैं। तो अगर अभी तक आपने हमारी पेन ड्राइव परचेज नहीं करी है तो आप हमारी पेन ड्राइव परचेज कर सकते हैं। और हाँ, मैगजीन आपको सबको मिल गई होगी, ठीक है ना। अगर मैगजीन आपको नहीं मिली है तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी हमारी तरफ से दोनों जा चुकी है, दो तीन दिन के अंदर आपको मिल जाएगी। अगर आपको सैंपल कॉपी चाहिए तो सैंपल कॉपी भी इसी नंबर से ले सकते हैं। इस ये सारी डिटेल हम अपनी मैगजीन में देते हैं, तो अगर आपने अभी तक मैगजीन सब्सक्राइब नहीं करी है तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके आप हमारी मैगजीन को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.